हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आज हम लोग देखेंगे 1440 स्कॉार फीट का हाउस प्लान जो कि ये पासिंग हाउस प्लान है जिसको हम लोग लौन परपस के लिए बनाते हैं या फिर अगर हमें नगर निगम या कहीं से भी पास करवाना है तो हम लोग एक प्लान बनाते हैं जिसमें हमारा सारा डीटेल होता है प्लान व्यू बनाते हैं हम लोग सेक्शन क्रॉस करके बनाते हैं उसका फिर फ्रेंट एलिवेशन बनाते हैं उसके बाद फाउंडेशन का डीटेल हो अगर देते हैं तो चलिए आज उसी को हम लोग देखेंगे तो इस यह 1440 स्क्वाइर फीट का है जैसे कि देख सकते हैं मेरा 18 फीट का रोड है सामने ठीक है यह हमारा साइट प्लान है ठीक उसमें हमें 30 फीट का फ्रेंट मिला हुआ है और 48 फीट का मेरा लंबाई में मेरा फ्लॉट है जो टोटल 1440 स्क्वाइर फीट का बनता है का इसक प्रैंट्ट में हम लोग चार फीट का पैसे छोड़े वे और पीछे से लोग सेट बैक डिस्टेंस जोऑँ दो फीट 6 इंच का छोड़े वे हैं सेट बैक डिस्टेंस हमें छोड़ना परता है अगर पासिंग के लिए बनाना है प्लान तो उसके लिए आपको straight back distance छोड़ना पड़ेगा तो सबसे पहले हम लोग ground floor का plan देखते हैं ground floor के plan में आते हैं तो यहां से हम लोग क्या किये हैं 4 feet सामने जगा छोड़ दिये हैं उससे हमारा 12 feet into 13 feet 4 inch का क्या है हमारा parking है ठीक है उसके बाद ground floor पे हम लोग 2 दुकान रखे हैं swap रखे हैं जिसका size 8 feet into 9 feet 6 inch दूसरा मेरा swap का similar size है 8 feet 4 inch into 9 feet 6 inch का दो दुकान हम रखे हैं नीचे और ground floor पूरा मेरा खाली है जैसे कि देख सकते हैं पूरा hall है और इस side एक toilet है जो कि हमारा toilet जो है वो south direction में है toilet हमारा south direction में है हमारा road जो है ये west direction में ये हमारा east हो गया ये हमारा south हो गया ये हमारा north हो गया तो यहां हमारा north direction में toilet है और toilet के just bugle में हम लोग duct छोड़े हुए हैं क्योंकि इसमें हम लोग ventilation provide कर सकें अब पीछे हम लोग 2 feet 6 inch का side work distance छोड़े हुए हैं तो हम लोग first floor और second floor similar है उसको इसके बार हम लोग देख लेते हैं देखे चार feet हम सामने side work छोड़े हुए थे तो चार feet जिसको हम लोग balcony में यूज कर लेंगे यहां पे हमारा stair है stair जो हमारा कहां पे है south में stair का तीन position होता है manly हम लोग या तो south के middle में provide करते हैं या west के middle में provide करते हैं या south west के corner पे provide करते हैं तो यह हमारा south के middle में provide किया गया है जो हमारा यहां से up होते हैं उसके बाद मेरा 7 feet का लिया गया है 3 feet 4 inch का इधर है 3 feet 4 inch इधर होगा उसके बाद बीच में 5 inch का gap है तो stair यहां से आके first floor पे यहां से हम लोग इंटर करते है यहां हम लोग क्या करेंगे इंटर करेंगे इस part में ठीक, यहां से इंटर करने के बाद दो flat हम लोग बनाए हुएं फर्स्ट फ्रोल्ड पर, तो दोनों फ्लेट को देख लेते हैं, सबसे पहला फ्लेट ये वाला है, जो वेस्ट दिरेक्शन में हैं, तो फर्स्ट फ्लेट का हम सारा चीज़ देखते हैं सबसे पहले, तो एक मेरा ड्रोइंग रूम है, hall है जो 9 feet 4 inch इंटू 15 feet 2 inch का है उसके बाद मेरा just stair के बगल में मेरा toilet है जो 7 feet इंटू 5 feet का है बिल्कुल ऐस वर्द वास्तो सास्त रहिए और बगल में हम duct 2 feet का छोड़े हुए ventilation के लिए और ये हमारा west and south के corner पे मेरा bedroom है जो 12 feet इंटू 9 feet 5 inch का है जो हमारा master bedroom के लिए first place होता है ठीक है master bedroom के लिए तो master bedroom के जग़ा पे हमारा bedroom है और just this direction में जो हमारा है north and west corner पे kitchen का मेरा second priority होता है या तो हम लोग east and south अगनी कोन में provide करते हैं या फिर west and north में provide करते हैं तो ये हमारा west and north direction में जो 8 feet into 9 feet 5 inch का है kitchen है हमारा slab यहां पे बैठाया हुआ है उसके बाद just bugle में मेरा dining hall आ जाता है 8 feet 9 inch into 9 feet 5 inch का यहां से हमारा दो गेट डाल दिया है जिससे हम बालकनी में आ सके हैं उसका एक bedroom इधर है और मेरा अगनी कोना जो होता है south and east corner पे मेरा kitchen है जो 6 feet 7 inch into 6 feet 8 inch का मेरा kitchen है और यहां 2 feet का हम लोग duct provide किये हैं जिससे की हमारा free हवा वगारा light वगारा आता रहे घर में और यहां duct है यहां हमारा duct है उसके बाद toilet है उसके बगल में जो 7 feet into 4 feet 8 inch का है toilet यह attach वाला toilet है toilet प्लस बाद दोनों है ठीक है इस corner में हमारा एक bedroom है जो 12 feet into 10 feet का है उसके बाद एक bedroom इस side direction में है जो 10 feet change into 10 feet का है यहां से हम लोग इस दगा भी हम लोग setback चोड़े हुए है 1 feet change का उसके बाद हम लोग window provide कर दिये अलग-अलग size का door और windows लगे हुए है यह हमारा first floor और second floor दोनों का यह plan था ठीक है यह हमारा front television front television में जैसे देखे हमारा ground floor पे क्या था दो shop था उसके बाद parking एरिया था तो दो shop मेरा दिख रहा है first shop second shop क्योंकि यह सटर है लगा हुआ और third parking एरिया और उसके बाद सामने से अगर हम लोग देखते हैं second television का मतलब होता है सामने से देखने के बाद किस तरीके से मेरा घर दिखेगा तो यह second floor और first floor similar है क्या है हमारा kitchen यह पूरा area दिखेगा kitchen दिखेगा dining hall दिखेगा bedroom दिखेगा और balcony दिखेगा तो जैसा कि आप देख रहे है kitchen का windows बगर है दिख रहा है डोड दिख रहा है और सारा चीज यहां mention किया हुआ है उसके बाद हम लोग 2 section काट के बनाना पड़ता है एक section काटते हैं एक y section काटते हैं एक section यहां से cut किये हैं अगर यहां से कोई देख रहा है इस side देख रहा है तो क्या-क्या पार्ट दिखेगा घर का उसको हम लोग section करते हैं section cross किये हुए एक section में तो यह x section का यह वाला हमारा diagram है कि देख सकते हैं यह ground का यह first and second का similar है यह हमारा section x x काटा हुआ है और एक section हम लोग y y काटे हुए हैं जो यहां से start होता है और यहां तक यह से देखें इसमें हमारा stair पूरा आ जाता है कभर हो जाता है तो यह हमारा section y y बना हुआ है कि ground floor से हमारा first floor second floor अलग है तो ground floor का अलग है उसके बाद ऊपर का अलग है पाट यह हमारा पूरा प्लान था इसको हम लोग feet and inches में बनाए हुए थे तो passing plan millimeter में बनाए हुए उसको एक बार देख लेते हैं पूरा उसमें detail हो अगर है भी लिखे हुए हैं इसमें हम लोग detail नहीं लिखे हैं यह वही प्लान है इसमें क्या किये हुए हम लोग सारा चीज वही है side front elevation side elevation section x x section y y उसके बाद side plan है ground floor का है first floor second floor का है उसके बाद हम foundation का detailing इसमें डाले हुए हैं जो कि अगर passing plan आपको बनाना है तो foundation detail उसका septic tank सारा चीज का आपको detail देना परेगा तो यह foundation detail हम लोग दिए हुए हैं deep foundation डाल रहे हैं और उसके water harvesting का detail हम लोग दिए हुए हैं यह हमारा septic tank का design है और इस part में पूरा हमें mention करना परता है plot का detail नाम किनके नाम से plot है सारा चीज मेरा area plot total plot area कितना है built up area कितना है उसके बाद far ratio कितना आ रहा है सारा चीज को हमको detail करना परता है और उसके बाद हमें इस corner पर देखिए जैसे यहां दिख रहा होगा schedule of door and windows का हम लोग scheduling करते हैं सारा चीज अगर d1 provide किये में तो कितना है सारे 700 with है इसका ठीक है d1 है d1 है windows हम दो तरह का provide किया है www तो सारा का इसमें हम लोग detailing दिए वे scale डालना परता है इस तरीके से हम लोग पूरा passing plan को बनाते हैं कि लगभख सारा diagram बनाना परता है इसमें 8 से 10 diagram बनाना परता है आज की वीडियो में यहीं तक आज हम लोग पूरा passing plan को देखे हैं जो 1440 square fit का house plan था इसको हम लोग इस plan से हम लोग bank से loan ले सकते हैं कहीं pass करवा सकते हैं चाहे नगर निगम हो या फिर आप grammy नस्तर पे कहीं से भी इसको pass करवा सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब दक लिए जय हिन जय भारत